आपको आपको है हमारी अपडेट्स मिलती रहें धन्यवाद संद निरंकारी मिशन को छटे सत्कूरु के रूप में बेहन सुधीक्षाजी मिलेंगी यह निरंकारी मिशन का एतिहासिकल है जब पूरे विश्व के अंदर संद निरंकारी मिशन के श्रत्थालों को इस खबर की जानकारी मिलेगी निरंकारी मिशन में हर्ष के साथ एक खुशी की लेहर दोड़ी है एक नई शक्ती का संद निरंकारी मिशन के अंदर हुआ है सत्कूरु बाबा हर्तेव महराज का एक सड़त और घटना में शरीर को प्यागने की घटना घटी उस वक्त सुल्कियों में आया था लेकिन उस वक्त संद निरंकारी मिशन के प्रथम महिला सत्कूरु के रूप में पांचवे नमबर पर माता सविंदर हर्तेव जी महराज का दिया सीन हुई लेकिन समय ने करवटली कुछ ऐसा परिवर्तन हुआ कि आज माता सविंदर हर्तिव श्री महराज के आदेश से 16 जिलाई 2018 को बेहन सुदीख शाची को सत्कुरू रूप में खुशित कर दिया गया है। इसमें सुदीख शाची की ताच पोशी की जाएगी। मेंबर इंचाच कृपा सागर के अनुसार निरमकारी मिशन के फक्त समागम के रूप में उपस्थित रहेंगे जो इसे पेहासिक पल की गवाह बनेंगे। निवर्तमान सत्कुरू माता सविंदर हर्तिव जी महराज ने मिशन के ऐसे नाजग दोर में जिम्मेदारी को संभाला था। जब पूरे विश्प में करोडों श्रथालू अपने परंप्रिय मानवता के महानायक सद्कुरू बाबा हर्तिव सिंग जी महराज उनके बीच नहीं थे। ऐसे में अपने दिवे स्वरू भर्तिल अजीच परंप्रिय सद्कुरू को खोने के गम में डूब बे हुए थे आँखों में अश्रू दरब बहर रही थी। ऐसे गम के माहौल में शक्ती के रूप माता सविंदर भर्तिव जी महराज ने अपना सनित्य प्रदान किया। इस मानव परिवार को संभाला। इस बार यह धड़ी श्रतार्यों के रिदय में नई उमंग नई चेतना के साथ नई शक्ती का संचार करेगी। इस संथ निरंकारी मिशन को एक उंची परवाज मिलेगी और मानवता को मानवी भावनाओं के साथ दिफ्यागुणों से अलंकरत करने का व्याबारेक स्वरूप प्रकट होगा। निरंकारी मिशन का इतिहास बाबा भूडा सिंग, बाबा अवतार सिंग, बाबा गुरुविटन सिंग, बाबा हर्तिव सिंग और माता सविंदर हर्तिव जी महाराज के पशचाप बेहन सुदीक्षा सपूरू के रूप में प्रकट होई है। मानफ्ता का गुलतस्ता संद निरंकारी मिशन अपनी मानफ्ता की खुश्बू से सारे जगत को सुगंदित कर रहा है। ऐसी भावना मंगल कामना विश्व के विभिन राष्ट्रों में रहने वाले निरंकारी संद महात्मा कर रहे है।